नमस्कार दोस्तों करेक्ट पॉइंट एंड motivation में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं विभिन्न कॉम्पिटिशन्स में उनके बारे में। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। देखिए कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का वर्ष, तो ये अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो मित्रों अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, आप ध्यान दीजिएगा, कभी मत भूलिएगा। आगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने किया था? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने, जिन्हें हम ए ओ ह्यूम भी बोलते हैं। एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, ह्यूम इनका पूरा नाम है। आगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सत्र आयोजित किया गया तो अठारह सौ पचासी में मुंबई में, मतलब अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई और अठारह सौ पचासी में ही इसका पहला सत्र भी आयोजित किया गया, लेकिन मुंबई में किया गया। तो नेक्स्ट है हमारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड डफरिन, डफर था, ठीक है, डफरिन था। जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई उस समय ब्रिटिश वायसराय जो था भारत का वो लॉर्ड डफरिन था। आगे अपने अस्तित्व के शुरुआती चरण के दौरान यानी अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कभी यह मांग नहीं की। किस चीज़ की मांग नहीं की? ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता की मांग। अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच के बीच में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कभी ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता की मांग नहीं की थी। चलिए आगे क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो श्रीमती एनी बेसेंट थी उन्नीस सौ सत्रह में। फिर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, ये तो एनी बेसेंट थी, ये भारतीय नहीं थी, ये विदेशी थी, ठीक है। लेकिन अब कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष तो ये श्रीमती सरोजिनी नायडू जी थी, उन्नीस सौ पच्चीस में बनी थी, ये उन्नीस सौ सत्रह में एनी बेसेंट बनी थी। आगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष जो जो बने हैं उनमें श्रीमती एनी बेसेंट हैं, श्रीमती सरोजिनी नायडू हैं और श्रीमती नेली सेन गुप्ता जी हैं। आगे सूरत अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला विभाजन 1907 में, 1907 में सूरत अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन हो गया, पहला विभाजन। आगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले अंग्रेज जॉर्ज यूल अठारह सौ अट्ठासी में बने थे। फिर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष, तो ये थे मौलाना अबुल कलाम आजाद जी। मौलाना अबुल कलाम आजाद जी जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले मुस्लिम, तो ये थे बदरुद्दीन तैयब जी, जो कि मद्रास अधिवेशन में बने थे अठारह सौ सत्तासी में। फिर है राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम कब पहली बार गया था, तो, गाया गया था, अक्सर पूछ लिया जाता है ये क्वेश्चन। तो कलकत्ता अधिवेशन में अठारह सौ छियानवे में, मतलब अठारह सौ छियानवे में जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ तो उसी टाइम ये राष्ट्रगीत वंदे मातरम भी वहाँ पे पहली बार गाया गया था।
आगे इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग का पहला संयुक्त सत्र लखनऊ में हुआ 1916 में। इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग का पहला संयुक्त सत्र, मतलब दोनों एक साथ, लखनऊ में 1916 में हुआ। फिर ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्र जहां खादी पहनना अपने कार्यकर्ताओं के लिए अनिवार्य कर दिया गया था, वो एनी बेसेंट जी द्वारा संचालित किया गया था 1917 में। फिर है राष्ट्रगान जनगणमन को पहली बार गाया गया था तो कलकत्ता अधिवेशन में 1911 में। ये जनगणमन और वंदे मातरम दोनों अक्षर पूछ लिया जाता है, तो ध्यान दीजिएगा। महात्मा गांधी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र सत्र बेलगाम 1924 में। केवल एक बार महात्मा गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, वो भी बेलगाम में 1924 में। नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जहां लाहौर में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई, ये उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई, किसके द्वारा? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा। आगे स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जे बी कृपलानी जी थे, जो कि 1946 मतलब कि 1946 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। फिर है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना वर्ष अठारह सौ पचासी में हुई थी, अभी आपको बताया गया पहले भी। सॉरी, आप फिर वही क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो आ, आपको बता दिया गया, सारे क्वेश्चंस लगभग लगभग कंप्लीट हो गए आपके। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। Okay, thank.